Aadhar number malum karne के लिए आप गूगल क्रोम को ओपन करेंगे, आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लिखेंगे my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in. इस वेबसाइट का हम लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए वेलकम टू माई आधार। तो इस पेज को स्क्रॉल अप करेंगे और अप करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे सबसे लास्ट में आपको आ जाना है। यहाँ पे देखिए जैसे कि E I D U I D लिखा हुआ है ना, retrieve E I D Aadhaar number, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको आधार नंबर मालूम करने के लिए जो कि बारह डिजिट का होता है, बारह अंकों का होता है, तो यहाँ पे आप क्लिक रहने दीजिएगा। उसके बाद आप अपना नाम यहाँ पे इंटर करना है, जो आधार कार्ड में आपका नाम है वही नाम यहाँ पे इंटर करना है और अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना है। मोबाइल नंबर कौन सा इंटर करना है, जो आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक है वही आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं, इस कैप्चा को इस बॉक्स में आपको इंटर करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। और ऐसा करने के बाद यहाँ पे ओटीपी जनरेट सक्सेसफुली, यानी कि जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उसमें एक ओटीपी आएगा। देखिए हम आधार की तरफ से एक ओटीपी आया है जो कि यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम ओटीपी भी इंटर कर चुके हैं। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए योर आधार नंबर आपका बारह डिजिट का है, लेकिन यहाँ पे चार डिजिट ही दिखाया गया लास्ट का, is sent your register mobile number, यानी कि ये इसका कहने का ये मतलब है कि आपको चार नंबर यहाँ पे दिखाया गया और बाकी बात जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उसमें हम एसएमएस कर चुके हैं। तो यहाँ पे बारह डिजिट का आधार नंबर आ चुका है। तो आपको आधार नंबर मिल चुका है अपना, अपना आधार कार्ड का आधार नंबर। तो अगर आप आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे किया जाता है उसका भी हम वीडियो बना चुके हैं। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके आप आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।